नमस्कार साथियों, आप सभी का एक और वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं एक ऐसी house plan जहां पर दो बेडरूम बने हैं, दो टॉयलेट बने हैं, एक ड्राइंग रूम बने हैं, एक किचन है, एक काफ़ी बड़ा हॉल है और साथ में पार्किंग भी है और स्टेयर्स भी बड़े आराम से यहाँ पे बने हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों, इस प्लॉट की साइज़ क्या है आ, और इसके रूम वगैरह कितने कितने साइजेस के हैं, किचन, ड्राइंग रूम, टॉयलेट कितने साइज़ के है, स्टेयर्स कितने जगह में चला है और पार्किंग के लिए कितने जगह है, ये सभी चीज़ मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। ये प्लॉट साइज़ क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले तो आप देख सकते हैं पीछे की तरफ दो बेडरूम है, बीच में एक टॉयलेट है, एक टॉयलेट इस जगह है, यहाँ पे एक ड्राइंग रूम है, इसके बगल में किचन है। काफ़ी बड़ा यहाँ पे एक हॉल दिया गया है जिसे हम डाइनिंग एरिया के लिए यूज कर सकते हैं। और एंट्री करते ही पार्किंग है, दो यहाँ पे डोर है, एक पार्किंग के लिए और एक डोर है जहाँ से हम एंट्री करेंगे। एंट्री करते ही लेफ्ट साइड में स्टेयर्स बना है जो कि दो पार्ट में बनेगा, ये यहाँ से चलकर और ये ऊपर की तरफ मुड़ जाएगा। स्टेयर्स के नीचे काफ़ी जगह है जहाँ पे हम मोटर वगैरह लगा सकते हैं या हमारी प्लम्बिंग वगैरह का अगर कोई पाइप है उसको फिट कर सकते हैं। यहाँ पे स्टेयर्स के नीचे काफ़ी जगह है। तो आपने देखा दो बेडरूम, दो टॉयलेट, हॉल, पार्किंग, किचन और ड्राइंग रूम है, ये सभी तो यहाँ पे बना हुआ है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके प्लॉट साइज और इसके जो डायमेंशन है रूम, किचन, बाथरूम के, ये सभी किन किन डायमेंशन में बना है, ये सभी चीज़ें आपको मैं अभी दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है इसका टू डी प्लान। यहाँ क्या क्या बना है ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइजेस की। प्लॉट कितने साइज की है और ये रूम वगैरह कितने साइज की है। तो आप देख सकते हैं प्लॉट का जो साइज है 28 फीट इंटू 40 फीट का प्लॉट है। टोटल एरिया की बात करें तो 1120 स्क्वायर फीट टोटल एरिया बन रहा है। यार्ड या गज में बात करें तो लगभग 124 गज, 124 से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। वैसे मैंने राउंड फिगर के लिए 124 यार्ड या गज आप बोल सकते हैं, इतने बड़ा ये प्लॉट है। इसकी लेंथ और इसकी जो विड्थ है वे आप देख ही रहे हैं, 28 फीट इंटू 40 फीट का है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले एंट्री से। तो एंट्री जैसे ही हम करेंगे तो पार्किंग के लिए एक डोर है, मेन डोर है, उसके बगल में एक डोर और दिया गया है। जैसे ही एंट्री करेंगे तो लेफ्ट साइड से ये स्टेयर्स यहाँ से बना हुआ है, जिसका साइज है 10 फीट 3 इंच इंटू 6 फीट 3 इंच। वैसे दोस्तों इतने जगह में ये स्टेयर्स बना हुआ है, इसके आगे भी करीब 2 से 3 फीट का जगह बच रहा है जहां से हम इस स्टेयर्स के ऊपर एंट्री करने वाले हैं। बात करें पार्किंग की तो पार्किंग काफ़ी बड़ा यहाँ पे पार्किंग के लिए जगह बच रहा है, जिसका साइज 15 फीट 8 इंच इंटू 15 फीट 6 इंच का ये पार्किंग है। किचन की बात करें तो किचन की साइज 10 फीट 3 इंच इंटू 7 फीट 2 इंच का किचन है।
और यहाँ से हमारी जो पार्किंग है इसके आगे एक डोर है जहाँ से हम इस हॉल में एंट्री करेंगे और इसी हॉल में से हम इस जो हमारी जो ड्राइंग रूम है इसमें एंट्री करेंगे, क्योंकि ये सारे ओपन है तो यहीं से किचन में आने के लिए जगह है। आ, इसकी जो हॉल है इसके साइजेस की बात करें तो पंद्रह फीट आठ इंच इंटू बारह फीट का हॉल है, डाइनिंग एरिया है। ड्राइंग रूम की बात करूँ तो दस फीट तीन इंच इंटू आठ फीट का ड्राइंग रूम है। यहीं पे ड्राइंग रूम के बगल में टॉयलेट एक बना है जिसका साइज है सात फीट इंटू पाँच फीट का। और एक टॉयलेट और यहाँ दो बेडरूम के बीच में बना है जिसका साइज भी सात इंटू पाँच इंच का है। तो ये सभी चीज़ें हो गई। बेडरूम की बात करें तो 10 फीट तीन इंच इंटू दस फीट का एक बेडरूम है, दूसरा बेडरूम भी 10 फीट तीन इंच इंटू दस फीट का ये बेडरूम है। दोनों बेडरूम सेम है और दोनों टॉयलेट है वे भी सेम है। आप देख सकते हैं पार्किंग के लिए और हॉल के लिए काफ़ी जगह बच रही है और स्टेयर्स भी यहाँ से बड़े आराम से बनेगा। स्टेयर्स के नीचे भी जगह बच रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे बहुत से कामों के लिए हम इस जगह को यूज में ले सकते हैं। दोस्तों नंबर ऑफ कॉलम की बात करें तो इस पूरे प्लान में जिसका साइज आप देख सकते हैं 1120 स्क्वायर फीट का ये प्लॉट साइज है। इस पूरे प्लान में लगभग सत्रह कॉलम आएगा। मैं ये कॉलम की जो भी पोजीशन है ये अपने हिसाब से यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ। अगर आपके पास कुछ इस प्रकार की कोई प्लॉट है और आप घर बनवा रहे हैं तो आपके घर में जो भी लोड आने वाले हैं उस हिसाब से आपकी कॉलम की जो पोजीशन है वे डिसाइड होगा। यहाँ की बात करें तो इस प्लान के लिए मैंने सत्रह कॉलम डिजाइन किए हैं, तो आप देख सकते हैं इसके पोजीशन कहाँ कहाँ पर है। दोस्तों लागत की बात करें तो अगर हम इस प्रकार के घर बनाते हैं इतने जगह में तो ग्राउंड फ्लोर के लिए लगभग पंद्रह लाख रुपए से लेकर और अठारह लाख रुपए तक पूरे फिनिशिंग में ये घर बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था वे मैं आपको बता चुका हूँ। फिर भी आपके कोई सवाल या कोई सुझाव रह गया हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मैं कोशिश करूंगा आपके जो भी क्वेरीज होगा उस पर अगला वीडियो बनाने की। मैं आपसे मिलूंगा किसी नए वीडियो में जो कि ऐसे ही घर मकान से रिलेटेड होगा। वीडियो में मेरे साथ यहाँ तक बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद।